सेक्टर पर नजर डालते हैं, cement sector पर। यहाँ पर आज काफी एक्शन है। ultratech cement तो ऑल टाइम हाई levels पर है। इसके अलावा कुछ और cement sector के स्टॉक्स की बात करें तो Shree cement, Dalmia Bharat, India cement, सभी स्टॉक्स में आज काफ़ी एक्शन है। हमने सुबह इंफ्रा सेगमेंट, इंफ्रा सेक्टर के एक एक्सपर्ट से बातचीत की, विनायक चैटर्जी, और उनका मानना है कि जीएसटी अभी cement पर 28 परसेंट के रेट पर लगता है और उनका मानना है कि अब जो बजट आएगा जुलाई के महीने में, उसमें cement पर जो जीएसटी लगता है 28 परसेंट पर, वो घटाकर 12 से 18 परसेंट किया जाएगा। तो अगर ये होता है, इंडस्ट्री एक्सपेक्टेशन है, लेकिन अगर ये होता है तो काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो होगा पूरे cement इंडस्ट्री के लिए और इसी न्यूज़ फ्लो के चलते पूरे सेक्टर में आज तेज़ी दिखी है। ultratech cement जैसे मैंने बताया साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी के साथ ऑल टाइम हाई levels पर ट्रेड कर रहा है। टेक्निकल राय ले लेते हैं cement sector पर। अक्षय जी, क्या राय बनती है ultratech cement, डालमिया भारत और श्री cement, जो टॉप थ्री cement कंपनीज है लिस्टेड india में, तीनों ही स्टॉक्स पर अपनी राय दीजिए।
जी, तो cement sector में तो बहुत ही बढ़िया तेजी है आज। देखिए, आज टॉप परफॉर्मिंग सेक्टर cement ही रहा है और मेरा मानना है कि ये मनी फ्लो जो है एक एक सेक्टर को चेस कर रहा है। तो आज cement की बारी है तो वहां पे आपको काफी दमदार स्टॉक्स दिख रहे हैं। ultratech cement का व्यू मैं अनफॉर्चुनेटली नहीं शेयर कर पाऊंगा क्योंकि मेरे कंप्लायंस के कुछ रेस्ट्रिक्शंस है। पर अगर मैं डालमिया भारत की मैं चार्ट प्राइस स्टडी करूं तो एक क्लैरिटी है कि 1700 का एक बेस बन चुका है स्टॉक में और स्टॉक कहीं ना कहीं एक रिवर्सल की कोशिश में है। तो शायद थोड़ा टाइम लग जाए क्योंकि अभी एक हल्की सी रेजिस्टेंस है 1870 या 1900 के आसपास, जिसको स्टॉक को पार करना होगा। एक एक आध दो दिन के लिए शायद ये रेजिस्टेंस लागू हो, बट ओवरऑल मेरा मानना है कि 2100 की तरफ स्टॉक जल्दी छू जाएगा। तो थोड़ा पोजिशनल व्यू बना के आप 2100 के टारगेट के लिए डालमिया भारत में बने रहिए। 1700 का एक बेस बन चुका है और एक रिवर्सल वाला कैंडिडेट बनेगा डालमिया भारत।
तो 2100 का टारगेट डालमिया भारत पर, ये राय थी cement sector पर। और कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड सेक्टर है तो और एक इंफ्रा कंपनी की बात करते हैं, आईआरबी इंफ्रा। करीब साढ़े पाँच से छः परसेंट की गिरावट आज के ट्रेडिंग सेशन में दिखी है। इनफैक्ट निफ्टी 500 इंडेक्स पर देखें तो सबसे बड़ा सेक्टोरल लूजर है आईआरबी इंफ्रा, 5.7 परसेंट की गिरावट। गिरावट के बाद क्या अब खरीदारी के मौके बन रहे हैं? अक्षय जी, आप ही से पूछना चाहूंगी, आईआरबी इंफ्रा पर भी आपकी क्या राय रहेगी?
देखिए, आईआरबी इंफ्रा जो है अगर प्राइस स्टडी करें तो गए चार महीनों में बार बार स्टॉक नया हाई बनाने की कोशिश जरूर करता है, पर कहीं ना कहीं नया हाई बनाने के बाद स्टॉक वो सस्टेन नहीं कर पा रहा है। तो ये जर्नी जो है चौपी जर्नी मैं कहूँगा गए तीन महीने से बहुत ही क्लैरिटी से दिख, दिख रहा है चार्ट्स पे। तो मैं कहूँगा ये चौपी नेचर है स्टॉक का, लॉन्ग टर्म के लिए अभी तक कुछ क्लैरिटी नहीं मिल पा रही है या मीडियम टर्म के लिए भी कुछ सेट टारगेट्स नहीं बन पा रहे, तो मीडियम या लॉन्ग टर्म के लिए थोड़ा वेट कर लीजिए। ट्रेडिंग की अगर राय आप बनाए तो हल्के से रेजिस्टेंस पे है, चार्ट्स में जिस तरीके से सेटअप बन रहा है शायद स्टॉक हल्के से प्रॉफिट बुकिंग का शिकार हो, जहां पे आपको 65 या 68 तक निचली स्तर में दिख सकता है। तो आप थोड़ा रुक जाइए, 65 68 सही एंट्री के मौके आपको वापस पेश करेगा स्टॉक में। अच्छा सपोर्ट बेस 65 पे है तो वहां पे री एंट्री कीजिए जब भी आपको वो प्राइस मिल जाए, और अगर उछलेगा वहां से तो वापस 77 से 80 तक स्टॉक छू सकता है।
तो आईआरबी इंफ्रा पर ये राय 65 से 68 तक के लेवल्स आईआरबी इंफ्रा में दिखाई दे सकते हैं और अगर वो लेवल्स पर स्टॉक गिरता है तो तभी खरीदारी के मौके बनेंगे। और लिकर स्टॉक्स पर नजर डालते हैं। अल्कोहल स्टॉक्स पिछले हफ्ते भी फोकस में थे और आज भी एफएमसीजी इंडेक्स से देखें तो यूनाइटेड ब्रूरीज यानी यूबीएल सबसे बड़ा सेक्टोरल गेनर है। करीब साढ़े तीन परसेंट की तेजी यूनाइटेड ब्रूरीज पर दिखी है। आ, याद रखें कुछ पॉजिटिव इनफ्लो भी था। आ, पिछले हफ्ते आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट में एनडीए की सरकार आ गई है और उन्होंने कुछ फेवरेबल रिफॉर्म्स लाने की बात की थी लिकर इंडस्ट्री के लिए। यूनाइटेड ब्रूरीज का करीब पाँच से दस percent revenue Andhra Pradesh government से आता है, तो वो एक पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो था कि शायद कुछ फेवरेबल रिफॉर्म्स लिए जा सकते हैं आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट में। इसके अलावा कई सारे मीडियम टर्म टेलविंड्स भी है, वॉल्यूम ग्रोथ भी बढ़ सकता है, कई सारे ट्रिगर्स है जिसके चलते लिकर स्टॉक्स में पिछले कुछ दिनों से तेजी दिखी है। टेक्निकल राय दोनों ही स्टॉक्स पर ले लेंगे, यूनाइटेड स्पिरिट्स और यूनाइटेड ब्रूरीज। अक्षय जी आपसे पूछना चाहूंगी, दोनों ही लिकर स्टॉक्स पर क्या राय रहेगी?
जी बिल्कुल, आपने जो फंडामेंटल इसमें राय दी है वो भी सपोर्ट कर रहा है जो टेक्निकल व्यू बन पा रहा है यूनाइटेड ब्रेवरीज में। चार्ट स्ट्रक्चर तो बहुत ही मजबूत है, ऑल टाइम हाई पे चल रहा है और आज देखे स्टॉक करीबन तीन साढ़े तीन टक्का चलने का कारण है कि उसने अपना प्रायर स्विंग हाई जो था चार्ट्स पे 2050 का वो सक्सेसफुली ब्रेक करा है। तो एक नई ट्रैजेक्टरी में चल चुका है स्टॉक और यहाँ से अगर आप इसका प्राइस टारगेट एस्टिमेशन करना चाहे तो करीबन ट्रेडिंग के माध्यम से दो बाईस सौ पचास से तेईस सौ ये टारगेट बनेंगे आपके यूनाइटेड ब्रेवरीज में। 2050 का एक शॉर्ट टर्म सपोर्ट बेस है अभी, तो ये सपोर्ट के नीचे अपना स्टॉप लॉस आप ट्रेल करें या अगर बाय कर रहे हो तो उसके नीचे आप अपना स्टॉप लॉस बनाएं। तो positive view in United Breweries. और यूनाइटेड स्पिरिट्स की बात करें तो ये भी स्टॉक बहुत ही मजबूत है और गए तीन दिन में धीरे से धीमी गति से स्टॉक चली जा रहा है, तो व्यू पॉजिटिव ही बना के चलिए, शायद 1400 तक जल्दी स्टॉक छू सके। 1250 का इसका बेस है, ट्रेडिंग बेस है, तो मैं कहूंगा जिनके पास है ऑलरेडी उनको अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करना है, नई खरीदारी करनी है तो मैं थोड़ा सा एक डिप में कंफर्टेबल रहूंगा। 1270 के आसपास अगर जब भी आपको मिल जाए तभी आप री एंट्री कर लीजिए।
1400 का टारगेट और 1250 स्टॉप लॉस बनेगा। तो दोनों यूनाइटेड स्पिरिट्स और यूनाइटेड ब्रेवरीज में पॉजिटिव व्यू बना के बाइंग की राय रखूंगा मैं इन अल्कोहल स्टॉक्स में।
ठीक है, तो दोनों ही स्टॉक्स पर खरीदारी की राय, यूनाइटेड स्पिरिट्स और यूनाइटेड ब्रूरीज, आउटलुक काफ़ी पॉजिटिव है। एक और स्टॉक पर नजर डाल देते हैं इसी सेगमेंट से, वो है सुला विन्यार्ड्स। कुछ समय पहले लिस्ट हुआ था, लेकिन कंपनी के एक्सपेंशन प्लान्स की बात करें तो वो काफ़ी पॉजिटिव है। वाइन टूरिज्म में कंपनी फोकस करता है। आ, अभी केवल महाराष्ट्र में ऑपरेशंस है, लेकिन कंपनी के एक्सपेंशन प्लान्स भी काफ़ी अच्छे हैं। और सुला विन्यार्ड्स आज के ट्रेडिंग सेशन में नरमी के साथ ट्रेड कर रहा है, करीब एक परसेंट की गिरावट। संतोष जी, क्या राय बनेगी सुला विन्यार्ड्स पर?
इस इस सोलह में हमने एक बहुत अच्छी तेजी देखी थी, उसके बाद स्टॉक में कंटिन्यूअसली करेक्शन आया, लेकिन एक फिर से अब स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन था इसको 480 से 500 के बीच में, वहीं एक बेस बनाने की फॉर्मेशन में है। मुझे लगता है आपको ट्रेडिंग के पर्सपेक्टिव से ना देखते इसको पोजिशनल नजरिया रखना चाहिए। आपके लिए स्टॉप लॉस वेल डिफाइन है 480 का। यहाँ से अगर तेजी आती है तो स्टॉक में पहला टारगेट रहेगा छह सौ रुपए का, 600 के बाद जो अगला टारगेट रहेगा छह सौ अस्सी रुपए तक का लेवल देखने को मिल सकते हैं।
तो 600 से 680 तक के लेवल्स सुला विन्यार्ड्स पर दिख सकते हैं, स्टॉप लॉस बनाकर चले और सुला विन्यार्ड्स पर खरीदारी की राय संतोष जी की तरफ। सेक्टर पर नजर डालते हैं, इस सेक्टर की हमने चर्चा नहीं की अब तक। फार्मा इंडेक्स की बात करें तो आज थोड़ी सी तेजी दिख रही है, एक परसेंट के ज़्यादा की तेजी निफ्टी फार्मा इंडेक्स पर दिखी है। और दो स्टॉक्स पर नजर डालते हैं, एक है डॉक्टर रेड्डीज, यूएसएफडीए से कुछ एक्शन आया है और यूएसएफडीए ने कंपनी के आंध्र प्रदेश प्लांट के लिए चार ऑब्जर्वेशंस इश्यू किए हैं। इसके अलावा जुबिलेंट फार्मोमा फार्मोवा में भी कुछ एक्शन है, जहां कंपनी की जो यूएसए में फैसिलिटी है उसके लिए तीन ऑब्जर्वेशंस इश्यू किए गए हैं। दोनों ही स्टॉक्स पर एक टेक्निकल राय भी ले लेते हैं संतोष जी। डॉक्टर रेड्डीज और जुबिलेंट फार्मोवा फार्मा पैक से दोनों ही स्टॉक्स पर क्या राय बनेगी?
हाँ, यस, पहले तो हम फार्मा सेक्टर की बात करें तो मेरा व्यू फार्मा को लेकर काफी बुलिश है। एक तीन महीने के कंसोलिडेशन के बाद फार्मा स्टॉक तेजी दिखा रहे हैं और डॉक्टर रेड्डी की भी बात करें तो आज न्यूज के बावजूद भी स्टॉक में लोअर लेवल से अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। मुझे लगता है तेजी बनेगी, स्टॉक वापस से sixty four, sixty five hundred के और बढ़ सकता है, तो व्यू बुलिश है। वहीं जुबिलेंट फार्मा की बात करें तो स्टॉक का भी स्ट्रक्चर बुलिश है, आज थोड़ा सा डिप आया है, मुझे लगता नहीं कि ज्यादा कुछ फर्क पड़ेगा। लोअर लेवल से इसमें भी खरीदारी देखने को मिल सकती है। ऊपर ये भी स्टॉक शायद आठ सौ सत्तर रुपए तक के लेवल दिखा सकता है आने वाले समय में।
ये राय थी जुबिलेंट फार्मोवा और डॉक्टर रेड्डीज पर। आपने कहा कि आपका नजरिया पॉजिटिव है फार्मा इंडेक्स पर। दो स्टॉक्स की और बात करते हैं फार्मा इंडेक्स से ही। आ, केवल दो स्टॉक है जो लाल निशान में ट्रेड कर रहे हैं निफ्टी फार्मा इंडेक्स में। एक है ग्रैन्यूल्स, करीब 1.2 परसेंट की गिरावट ग्रैन्यूल्स india पर दिखी है, और औरोबिंदो फार्मा डेढ़ परसेंट की गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा है। और जैसे मैंने बताया केवल ये दो स्टॉक है निफ्टी फार्मा इंडेक्स से जो आज लाल निशान में है। संतोष जी, आप ही से राय पूछना चाहूंगी फार्मा इंडेक्स के दो लूजर्स की, दोनों ही स्टॉक्स पर आपकी क्या राय रहेगी?
हाँ, ये इन स्टॉक्स में हमने एक अच्छी पुल बैक जो मिल रहा है तो इट is just a consolidation, मुझे लगता नहीं कि ज्यादा कोई गिरावट की सिग्नल्स है, तेजी का ही व्यू है। और फार्मा की बात करें तो नीचे बारह सौ पंद्रह, बारह सौ बीस के बीच में इसको बहुत अच्छा सपोर्ट रहेगा। ग्रेनुअल्स थी ऊपर के लेवल पे इसमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। कोई डिप मिलता है चार सौ साठ के आसपास तो री एंट्री के मौके ढूंढना चाहिए क्योंकि स्ट्रक्चर बुलिश है।